नमस्कार, आप देख रहे हैं जी राजस्थान, आपके साथ मैं हूं लक्ष्मी उपाध्याय। रात के 8 बजने वाले हैं और वक्त हो चुका है आज की सबसे बड़ी बहस यानी न्यूज एंड व्यूज का। क्या खनन के खेल को रोकने के लिए खाकी और खादी दोनों ही माफियाओं के आगे बौने साबित हो रहे हैं? यह सवाल इसलिए है क्योंकि खनन के खिलाड़ियों के आगे आम जनता तो क्या साहब, अब खाकी भी महफूज नहीं है। अपने आकाओं के दम पर कानून का कत्ल करने वाले माफिया अब खाकी को अपना खौफ दिखा रहे हैं। कोर्ट का आदेश या सरकार के निर्देश, माफिया सबको अपनी गाड़ी के पहिए से रौंद रहे हैं, जिसकी वजह है खाकी, खादी और खनन माफियाओं की साठगांठ। चाहे कोर्ट के आदेश हो चाहे सरकार के निर्देश हो, लेकिन आदेश को लागू करने के लिए उन्हीं अफसरों पर निर्भर रहना पड़ता है जिनके लिए उनके आदेश बाद में आते हैं, पहले अपनी जेबें आ जाती हैं। और यही वजह है कि माफिया इंसानों की जिंदगी से खेलने से कोई परहेज नहीं कर रहे। सवाल यह खड़ा होता है कि क्या खनन के खेल को रोकने के लिए कोई नियम नहीं है, या फिर नियम तो बहुत है साहब लेकिन नियत नहीं है। पहले रिपोर्ट देखिए, फिर चर्चा करें।
इन दो तस्वीरों को देखिए और अपनी हिफाजत का मातम मनाइए। राजस्थान पुलिस की बहादुरी की कथा गाई। सन्नाटों के शोर में चीखती इस तस्वीर ने खाकी के कंधों पर टके नुकीले सितारों से खुदकुशी कर ली। सुना है नोटों की गड्डियों के मोह में खाकी खनन की गठरियां देख आंखों पर पट्टी बांध लेती। खौफ की इस तस्वीर को देखकर आप खुद में सिमट जाएंगे। सूबे की पुलिस जब लाचार हो जाती है तो शहर अपाहिज हो जाते हैं। टोंक पुलिस ने जुर्म के खिलाफ अपने हाथों को गुंडों के गिरेबानों तक बढ़ाया ही था कि माफियाओं ने कॉलर तक पहुंचने से पहले ही खाकी के हाथ मरोड़ दिए। वर्दी के खौफ से बंदर को भालू बना देने वाली पुलिस को माफियाओं ने लाठियों से पीट डाला।
ट्रक चालक ने वहाँ गाड़ी छोड़ के, स्टार्ट गाड़ी छोड़ के और भाग गया, जिसको जाता की मदद से उनमें से एक को पकड़ लिया। पकड़ के हम ला रहे थे तो इतनी देर में वहाँ मौजूद 10-15 औरतें और 5-6 लोगों ने पुलिस पे पत्थरों से हमला कर दिया और उसको छुड़ा लिया।
कानून को अपनी जेब में खोसकर घूमने वाले माफियाओं को खाकी की बंदूक से डर नहीं लगता। माफियाओं की राह में जो आता है जिंदगी भर के लिए सो जाता है।
सरकार के शहर जयपुर में माफियाओं ने किशोर कुमार को मौत के ट्रक से रौंद डाला। किशोर कुमार ने बजरी खाली कर लौट रहे ट्रक को रुकवाने की कोशिश की और ट्रक ड्राइवर ने किशोर को कुचल डाला।
एक डंपर था और डंपर से एक व्यक्ति किशोर सिंह की एक्सीडेंट में चोट लगी है, तो उसमें उसकी डेथ हुई है। परिजनों को कहा गया है कि रिपोर्ट देंगे, जैसी रिपोर्ट देंगे, जैसी सूरत होगी वैसी सख्त कार्रवाई की जाएगी।
तस्वीर साफ है, माफियाओं के खौफ से जनता से लेकर खाकी और खादी दोनों कांपती हैं। ऐसे में सवाल है, माफिया पैसों के दम पर क्या पुलिस, क्या नेता, क्या सत्ता, सबको अपने जूते के तल्ले के नीचे रखते हैं? टोंक से पुरुषोत्तम जोशी के साथ जयपुर से शरद पुरोहित, जी मीडिया।
तो तस्वीरें बताने के लिए काफी है कि खनन माफिया कितनी तरीके से बेखौफ हो चुके हैं। उनको कोई खौफ नहीं है खाकी का, बल्कि खाकी खौफ में आ चुकी है कि साहब अब करें तो करें क्या। सवाल यह है कि इसके पीछे की वजह क्या है? क्या राजनीतिक संरक्षण है, पुलिस प्रोटेक्शन है? आखिर क्या वजह है कि खनन माफिया कानून को जेब में रखकर चल रहे हैं? सरकार के आदेश हो या कोर्ट के आदेश, सबको पैरों तले रौंद रहे हैं। आखिर वजह क्या है? तमाम खास मेहमान इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं, सबका परिचय आपसे कराते हैं। नवल सिंह जी हैं अध्यक्ष बजरी LOI welfare association के हमारे साथ जुड़े हुए हैं। लक्ष्मीकांत भारद्वाज जी प्रवक्ता हैं भारतीय जनता पार्टी से। ओम सैनी जी वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ जुड़े हुए हैं। वीरेंद्र झाला जी रिटायर्ड IPS हमारे साथ हैं। बहुत बहुत स्वागत आप सभी का डिबेट में शामिल होने के लिए। नवल जी, पहला सवाल आपसे मेरा कि तस्वीरें देखने के बाद मुझे नहीं लगता कि शायद ये बताने की जरूरत पड़ेगी कि खनन माफियाओं के हौसले कितने बुलंद हैं। सवाल यह है कि इसकी वजह आप क्या देख रहे हैं? इन तस्वीरों पर पुलिस ब्रेक क्यों नहीं लगा पा रही सर?
आज जो जी मीडिया ने हमें बुलाया है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बजरी एलॉय होल्डर्स जो बेसिक जड़ है इस काम की, उनको पहली दफ़ा सुना जा रहा है और कभी इसकी गहराई में नहीं गए कि इसकी वजह क्या है।
जी, जी, जी,
इलीगल माइनिंग को बढ़ावा पिछली देने के पीछे पिछली सरकार का भी और इस सरकार का भी इस मसले पे ध्यान नहीं देना है।
हम्म हम्म हम्म
इलीगल माइनिंग को रोकने के लिए चेक पोस्ट बनी हुई है, हाई कोर्ट के आदेश से चेक पोस्टें बनी थी। अभी 10 मई को भी हाई कोर्ट ने आदेश दिया है कि उन चेक पोस्टों को बहाल किया जाए, वहां पर कर्मचारी बैठे।
ठीक है।
हम एलॉय होल्डर्स ने 100 करोड़ रुपए लगा के और पूरे राजस्थान में जितने भी रास्तों से परिवहन होता है बजरी का, चेक पोस्टें बनाई हुई है।
हम्म हम्म
उन चेक पोस्टों गाँव में तो जैसे अभी आपने देखा टोंक में, गांव में जब पुलिस गई तो उसके साथ मारपीट हो गई, लेकिन आफ्टर ऑल वो जितने भी वाहन हैं वो एक आएंगे तो एक ही रास्ते पे, उस पे जो चेक पोस्टें बनी हुई है उन पे अगर सरकार कर्मचारी बिठाए तो उसमें रोकथाम हो सकती है।
जी जी, हम्म ठीक है, ठीक,
एक और कहना चाहूँगा कि जिस तरह से आबकारी विभाग में,
यानी सीधी सीधी सी बात आप ही कहते हैं कि सिर्फ दिखावा किया जा रहा है साहब। अगर चेक पोस्ट बाकायदा बनी हुई है, वहीं से वाहनों को गुजरना होता है, एनजीटी के आदेश भी दिए गए हैं, उनका पालन किया जाए तो संभव है ही नहीं कि इस तरीके की तस्वीरें सामने आए। लौटती हूँ सर, पिछली सरकार की भी आपने बात कही। लक्ष्मीकांत जी, सीधा सवाल है मेरा सर, क्या राजनीतिक संरक्षण है?
हाँ एक चीज।
क्या वजह है इन तस्वीरों की? सरकारें बदल जाती हैं लेकिन भूमाफियाओं के हौसलों में सर कोई बदलाव नहीं आता है। चाहे हम आपकी सरकार की बात कर लें, चाहे हम प्रेजेंट सरकार जो कांग्रेस की है उसकी बात कर लें, आखिर इसकी मूल वजह क्या है?
नहीं देखिए, वजह है, वजह मैं आपको बताता हूं क्या है।
जी
जब विधानसभा का चुनाव चल रहा था तब आप ही की टीवी चैनल्स पे हम लोग आकर डिबेट करते थे, आपके विजुअल दिखाते थे कि मुख्यमंत्री जो आज के हैं अशोक गहलोत साहब, जो तब कांग्रेस पार्टी के नेता हुआ करते थे, वो अपने भाषण में इस बात का बड़ा जिक्र करते थे कि बजरी माफिया है, बजरी की अवैध खनन हो रही है, बजरी की ये सब हो रही है और बजरी को हम रोकेंगे। ये इस तरह पूरा उन्होंने अपने घोषणा पत्र तक में इसको शामिल किया। लेकिन आप देखिए इनकी सरकार बनने के 6 महीने के अंदर अंदर बजरी माफिया मतलब बजरी माफिया नहीं रहा, बल्कि इस देश में, इस प्रदेश में जितने माफिया थे वो सारे बजरी माफिया हो गए। जितने गुंडे बदमाश शहरों में घुमा करते थे, वारदात किया करते थे, वो बजरी माफिया हो चुके हैं। और ना केवल बजरी माफिया हो चुके हैं, बल्कि बजरी माफिया को रोकने का जिसका जिम्मा पुलिस का है, वो पुलिस भी उनके साथ आकर खड़ी हुई है। जिस चेक पोस्ट के जिक्र ये हमारे नवल सिंह जी यहाँ पर बैठकर कर रहे हैं, उन सारे चेक पोस्ट पुलिस की निगाह में है, सारे के सारे रास्ते पुलिस की निगाह में है। लेकिन पुलिस के ऊपर भी सरकारी दबाव है, सरकार के नेता और मंत्रियों का दबाव है, इसलिए सब हो रहा है।
लक्ष्मीकांत जी, मैंने यही कहा, आपने मेरा सवाल ध्यान से सुना नहीं।
और हौसला,
लक्ष्मीकांत जी मेरा सवाल ध्यान से सुनिए। मेरा सवाल यही था कि सरकार बदलती है लेकिन सर ब्यूरोक्रेसी तो जस की तस रहती है।
बिल्कुल सुन लिया आपका सवाल मैंने,
हाँ, इधर उधर थोड़ा तबादला जरूर होता है लेकिन ब्यूरोक्रेसी तो वही रहती है ना, चेहरे तो वही रहते हैं, जिले बदल जाते हैं। तो क्या ये एक बड़ा इंपैक्ट है इनके हौसले बुलंद होने का कि सांठगांठ पिछली सरकारों से चली आ रही है?
बिल्कुल ठीक कहा आपने। नहीं नहीं, बिल्कुल कहा आपने, बिल्कुल बिल्कुल ठीक कहा आपने। और मैं आप ही की बात को आगे बढ़ा रहा हूं कि ब्यूरोक्रेसी वो की वो है।
जी
इसी ब्यूरोक्रेसी ने हमारे समय में 50 करोड़ रुपए का चालान काटा था इन खनन माफियाओं का, 10,000 से ज्यादा मुकदमे दर्ज किए थे, इनको उठा उठा के बंद किया था। और इसी ब्यूरोक्रेसी ने आज इस सरकार के दौरान इनका संरक्षण लेकर रखा हुआ है।
जी
इसी ब्यूरोक्रेसी के संरक्षण में आज ये इस तरह के वारदात को अंजाम दे रहे हैं कि राजधानी जयपुर में जहां पर मुख्यमंत्री बैठते हैं, जहां पर डीजीपी बैठते हैं, वहां पर इनकी इतनी हिम्मत हो जाती है कि एक व्यक्ति को ये इसलिए कुचल कर चले जाते हैं कि वो इनके कारनामों को रोकने की कोशिश करता है।
सुनिए सर,
और सांगानेर में एक बच्चे को कुचल दिया जाता है इनके माध्यम से, और पूरे राजस्थान में इस तरह का डर।
सुनिए सर, लक्ष्मीकांत जी सुन लीजिए, आपने आपने अपने बड़े सर इस तरीके से अपने बखान कर दिए पिछली सरकार का।
सुन रहा हूं, बोलिए।
एक वो तस्वीर भी पिछली सरकार की मुझे याद है, वसुंधरा राजे के घर के सामने पुलिस टीम पर फायरिंग की थी बजरी माफियाओं ने। धौलपुर में भी एसपी की गाड़ी पर फायरिंग की थी बजरी माफियाओं ने। सर आज भी ये हो रहा है कि आज भी खाकी को बख्शते नहीं है, वो एक शख्स की जान तक लेने को मजबूर हो जाते हैं और खाकी मूक दर्शक बनी रहती है। तो ये मत कहिए कि आपने बहुत झंडे गाड़ लिए थे और आप नहीं गाड़ पा रहे।
देखिए देखिए आप नहीं, हम झंडे गाड़ने की बात नहीं कर रहे, हमने सरकार के रूप में जो काम किया हम उसकी बात कर रहे हैं।
जी
ज्यादा अच्छा होता आप कांग्रेस के लोगों को बुलाते, अगर उनमें मौलिक अधिकार होता और बोलने की हिम्मत होती तो आपके चैनल पे आकर बोलते। लेकिन जिस एसपी पे गोली चलने की आप बात कर रहे हैं वो कांग्रेस शासन में धौलपुर के एसपी के ऊपर गोली चली है और बजरी माफिया ने चलाई है।
सर, मैंने कहा ना बच्चों जैसी आदत हो गई है कांग्रेस की, क्या करे क्या करे लक्ष्मीकांत जी, आप बताइए।
इसलिए हमारी सरकार के समय की घटना नहीं है ये कांग्रेस पार्टी के समय की घटना है। और आप इनके पापों को हमारे माथे डालने की कोशिश मत करिए, इनके पाप को हमारे माथे डालने की कोशिश मत करिए।
एक सेकंड, हम किसी के माथे नहीं डाल रहे सर, लक्ष्मीकांत जी किसी के माथे नहीं डाल रहे।
इनके
एक सेकंड, एक सेकंड, 7 महीने लगभग होने जा रहे हैं, 6 महीने बीत चुके हैं, क्या इस खनन को लेकर बीजेपी ने कोई प्रदर्शन किया, कोई विपक्ष की भूमिका निभाई?
कारण आज लोग मर रहे हैं।
चलिए मान लेते हैं आप कहते हैं कि हमने बहुत कार्रवाई की, लेकिन 6 महीने से सोए हुए हैं क्या सर?
अरे
लौटती हूं आपके पास। ओम सैनी जी, क्या वजह है इसकी? ये पहला मामला नहीं है सर, इससे पहले कि अगर मैं आंकड़े दिखाऊं, लक्ष्मीकांत जी आ रही हूं मैं आपके पास, पहला राउंड ठीक है, ठीक है सर, ठीक है, मैं वही कह रही हूं कि वही लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करते हैं अधिकारी जो पिछली सरकार में होते हैं वही अब होते हैं।
नहीं, सुनिए सुनिए, आपको जवाब सुनना पड़ेगा। 30 सेकंड का आपको जवाब सुनना पड़ेगा। ये खनन का मामला नहीं है, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन का मामला है, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन का मामला है।
इनको ऐसी आदत क्यों पड़ी, ये एक बड़ा सवाल है। आखिर किनका संरक्षण इनको मिल रहा है, ये एक बड़ा सवाल है, ये जानना बहुत जरूरी होगा।
आदत नहीं पड़ी, सरकार ने संरक्षण दिया है, सरकार का वरदस्त प्राप्त है इनको।
लौटती हूं सर, लौटती हूं सर, अगर आपने ये कहा ना इसमें बहस बहुत लंबी हो जाएगी, मैं लौटकर आपके पास आऊंगी। ओम सैनी जी, पहला मामला नहीं है सर, पिछले 3 साल के अगर मैं यहाँ पर आंकड़े आपको पेश करूं तो बजरी माफियाओं ने अपनी गाड़ी से कुचलकर 1 दर्जन से ज्यादा लोगों की हत्या की है, लेकिन बावजूद इसके इतने हौसले बुलंद की कोई कार्रवाई नहीं। आखिर खाकी बौनी क्यों साबित हो रही है? क्या पुलिस प्रोटेक्शन इनको मिला हुआ है उच्च लेवल से? क्या राजनीतिक संरक्षण इनको मिला हुआ है उच्च लेवल से, जो कि ये इतने बेखौफ है कि हमारे आका हैं वो हमें बचा लेंगे, हम कुछ भी कर दें हम पर कोई कार्रवाई नहीं होगी? इसकी वजह क्या देखते हैं ओम सैनी जी?
देखिए लक्ष्मी, जिस तरीके के चुनाव के सिलसिले बन गए हैं और वोटों के जो बैंक बने हुए हैं और वोटों के बैंक में जो लोग काम करते हैं वो किसी जगह किसी कम्युनिटी के साथ में जुड़े हुए हैं। वो कम्युनिटीज़ उनको प्रोटेक्ट करती है, गवर्नमेंट में भी, एडमिनिस्ट्रेशन में भी, शासन में भी, खाकी से भी, खादी से भी, भगवा से, सबसे प्रोटेक्ट करती है। वो कम्युनिटी अपने आप को आगे बढ़ाना चाहती है, मजबूत अपने आप को बना करके, और किसी के साथ में जुड़ना चाहती है, जुड़ करके किसी को चाहे तो हरा देती है, किसी को चाहे जिता देती है।
जी।
ये सारे किस्से आप जोड़ के देख लीजिए, विशेष कम्युनिटीज़ के साथ में जुड़े हुए हैं जो सब काम कर रहे हैं और इनके लोग शासन में भी हैं, प्रशासन में भी हैं, सरकार में भी हैं, और इनको सीधे सीधे देख।
लेकिन सर लक्ष्मीकांत जी ने कहा ना कि हमारी सरकार में हमने हजारों चालान किए थे, लेकिन इस सरकार में ऐसा नहीं हो रहा, इसकी वजह क्या देख रहे हैं आप? क्या मंशा नहीं है, क्या नियत नहीं है?
मैं ये कह रहा हूं कि समाज बीमार हो गया है, समाज में वैल्यूज नष्ट हो रही हैं। उनके बारे में राजनीति के ये जो लोग डिसाइड करने वाले हैं, जो किसी विचारधारा के साथ में काम करते हैं, उस ओर नहीं देख रहे हैं। ये सिर्फ ये देख रहे हैं कि ये बस हो रहा है, इसको रोक दो, पुलिस के डंडे से रोक दो, लोगों के जो दिमाग बदलने की बात है, लोगों को समझाइश करने की बात है, इस स्टोरी से नफरत करने की बात है, वो वैलिड होती जा रही है, अपने आप में खतरनाक है।
अरे सर कैसी बात करते हैं, इन माफियाओं का दिमाग कहां से बदला जाएगा सर? इन माफियाओं का दिमाग बदलना तो आसान नहीं है, लेकिन इन घटनाओं को रोकना तो खाकी के बस में है कम से कम, अगर कार्रवाई उस तरीके से की जाए जो कि आदेश दिए गए हैं।
इन कम्युनिटीज का दिमाग तो बदला जा सकता है, इन कम्युनिटीज को तो रोका जा सकता है। ये कम्युनिटीज बड़ी आइडेंटिफाई हैं, बड़ी साफ तरीके से कर रही हैं, उस शासन में भी कर रही हैं, इस शासन में भी कर रही हैं।
ठीक है, ठीक है विजेंद्र जी, ठीक है सर, जानने की कोशिश करती हूँ। विजेंद्र जी हैं पूर्व आईपीएस अफसर, हमारे साथ जुड़े हुए हैं, इनका भी बड़ा अनुभव रहा होगा, उस वक्त क्या हालात रहे बजरी माफियाओं के, ये भी ये साझा जरूर करेंगे। और मैं चाहती हूँ कि उस वक्त के हालातों को भी सर एक बार बताएं। और मेरा सवाल ये है कि खाकी के हाथ इतने छोटे क्यों साबित हो जाते हैं जब खनन माफियाओं की बारी आती है तो सर क्या वजह है? बाकी तो खाकी रुतबा दिखा लेती है, अगर ठेले वाला ठेला नहीं हटाता है तो उसकी हड्डियां तोड़ दी जाती हैं एक बार के कहने पर। लेकिन सवाल यह है कि जब खनन माफियाओं का जिक्र होता है तो आप खुद पिट के आ जाते हैं। जनता सुरक्षा क्या देंगे आप? जनता क्या सुरक्षित फील करेगी आपसे? आप तो खुद सुरक्षित नहीं है।
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। मैंने ये चीज़ें बड़ी बारीकी से देखी हैं, ये बारीकी से देखी हैं और आवश्यकता आविष्कार की जननी है।
जी।
जब किसी चीज़ के ऊपर बैन लग जाता है, ये कंट्रोल आइटम हो गया और कंट्रोल आइटम होने के बाद में इसकी आवश्यकता बहुत बढ़ गई।
हम्म हम्म हम्म
और वैसे भी आप देखिए मकानों में आवश्यकता पड़ रही है, तो ऐसे तत्व जो इस चीज़ को मैनेज कर सकते हैं वो सब बाहर आ जाते हैं और बाहर आकर वो है पुलिस से, खनन विभाग से और नेताओं से, इनसे सेटिंग करते हैं।
जी। हम्म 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 हम्म
सेटिंग करने के बाद में ये कार्रवाई होती है।
हम्म
आप देखेंगे कि ये पीलू में, जोधपुर में, मनोहरपुर थाने में और खनिज विभाग के व्यक्ति जो पकड़े गए हैं रिश्वत लेते हुए, ये कोई 1000-2000 की रिश्वत लेते हुए नहीं पकड़े गए हैं।
हम्म बिल्कुल सर।
ये 15,000 है, 20,000 है, 25,000 है, 14,000 है।
सर 2 दिन पहले का मामला बताती हूं मैं
तो मेरा कहने का तात्पर्य यह है कि हमारी पॉलिटिकल will, मैं बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, हमारे यहाँ की पॉलिटिकल will
sir, 2 दिन पहले का मामला ओम सैनी जी ने कहा था। बिल्कुल सर, देखिए ओम सैनी जी ने कहा था कि मानसिकता बदलिए। 2 दिन पहले राजसमंद के खमनोर थाना अधिकारी को एसीबी ने ट्रैप किया है 20,000 रुपए रिश्वत लेते हुए। क्यों लिए गए थे? क्योंकि खनन की गाड़ी को ये साहब छोड़ रहे थे। 20 तारीख को कोटपुतली थाने में एसीबी ने रेड डाली, पता चला कि एक गार्ड और पुलिसकर्मी को एसीबी ने वहां धर दबोचा। इसलिए दबोचा क्योंकि वहां पर यह साहब रिश्वत ले रहे थे, गाड़ी को छोड़ रहे थे। मेरा सवाल यह है कि क्या यह सिर्फ मानसिकता तक सीमित रहेगा सर?
नहीं, मैं आपको ये बता देना चाहता हूं कि पॉलिटिकल will, राजनीतिक इच्छा शक्ति आजकल कमजोर हो गई।
जी जी
हमारे यहाँ राज्य में राजनीतिक इच्छा शक्ति अगर मजबूत होती तो ये चीजें नहीं होती कभी भी।
ठीक है, ठीक है लक्ष्मीकांत जी,
लेकिन चाहे बीजेपी का शासन हो चाहे कांग्रेस का शासन हो, राजनीतिक इच्छा शक्ति बहुत आवश्यक है, वो मजबूत होगी तो इसमें सुधार हो सकेगा, नहीं तो नहीं होगा।
ठीक है। राजनीतिक इच्छा शक्ति बहुत आवश्यक है। लक्ष्मीकांत जी जवाब दीजिए इस बात का। सवाल आप पर भी खड़े हो रहे हैं, आप ये मत कहिएगा कि हम विपक्ष में हैं।
नहीं, बिल्कुल ठीक कह रही है।
जी
मैं तो मैं तो आपको पहले दिन पहली अपनी लाइन से ये कह रहा हूं कि ये पूरा गेम ही पॉलिटिकल will power का है।
जी।
अगर सरकार में इच्छा शक्ति है तो कोई नहीं कर सकता। और देखिए ये क्या हो रहा है, मैं आपके टीवी चैनल के विजुअल के ऊपर बात करना चाहता हूं। जो रिपोर्ट आपने दिखाई उसमें एक एसएचओ की बाइट दिखाई, वो एसएचओ क्या कह रहे हैं?
जी जी।
वो कह रहे हैं कि एक एक्सीडेंट हुआ, एक ट्रक ने एक्सीडेंट किया और एक्सीडेंट में एक व्यक्ति की मौत हो गई, जबकि वो क्लियरली मर्डर है, वो 302 का अपराध है। उसको जानबूझ के इसलिए मारा गया कि उसने खनन की कार्रवाई को रोकने की कोशिश की।
उसने सर ट्रक को रोका, वो कोई एक्सीडेंट नहीं था जी।
ये इस सरकार के राज में पुलिस का अधिकारी बोल रहा है। तो ये जब ये बोल पा रहे हैं, नहीं, इन्होंने आपके टीवी चैनल पे बोला, अभी मैंने आप ही की रिपोर्ट में सुना है, एसएचओ बोल रहा है, वो आप एसएचओ बोल रहा है आपके टीवी चैनल पे।
वो सर एक मर्डर था बिल्कुल। मैंने सर लक्ष्मीकांत जी देखिए एक चीज को समझिए, एसएचओ अगर ऐसा नहीं कहेगा तो क्या कहेगा?
और ये
ये तो नहीं कहेगा ना सर कि हम तो पहले से सर रिश्वत ले लेते हैं हमारे अधिकारी कर्मचारी, सर कैसे रोकें?
अरे
कहना मुश्किल होगा ना सर, नहीं कह पाएंगे ना सर, तो यही कहेंगे।
देखिए सब बात यही है, मैं आपको क्या बोल रहा हूं,
आप उनकी मजबूरी को समझिए जी। बोलिए।
देखिए बात यही है, अगर सरकार की इच्छा शक्ति होती तो सरकार की इच्छा शक्ति होती तो पुलिस भी काम कर रही होती। और देखिए ये किस तरह का काम कर रहे हैं, देखिए ये बहुत कोई छोटे मोटे लोग नहीं है, ये ऐसे हार्डकोर क्रिमिनल है जो पूरी संयोजित तरीके से इस वारदात को अंजाम देते हैं। एक ट्रक चलता है, उस ट्रक के पीछे दो दो गाड़ियां आगे पेट्रोलिंग करती हुई चलती हैं, जैसे कोई नेताजी की वीआईपी गाड़ी चलती है उस हिसाब से इनकी एक एक किलोमीटर आगे गाड़ियां चलती हैं और पूरे इनके पास इंफॉर्मेशन होते हैं, पूरे सिस्टम होते हैं।
ठीक है।
आपने देखा थोड़े दिन पहले टोंक रोड पे जिस तरीके से टोल प्लाजा पे ये टोल
ओम सैनी जी, ओम सैनी जी,
हाँ
क्रॉस करके पकड़े गए, उसके बाद पुलिस
बाकायदा इनको वीवीआईपी सुरक्षा मुहैया कराई
हाँ,
उससे
जाती है सर,
आपके पास आएंगे।
निकलते हैं, उनके सीसीटीवी कैमरे से निकलते हैं।
हाँ
बाकायदा वीवीआईपी सुरक्षा मुहैया कराई जाती है। आज जिस तरीके से एक शख्स की जान ले ली गई, क्या सर ये बहुत छोटा मामला लगता है आपको?
देखिए लक्ष्मी, जब मैं यही कह
और क्या नहीं लगता कि वाकई यहां पर शासन, सत्ता, प्रशासन हर एक शख्स पर सवाल खड़े होते हैं?
नहीं, मैं इसीलिए कह रहा, मैं इसीलिए कह रहा हूं कि जब राजनेता इतना सब जानते हैं, जिस पार्टी के प्रवक्ता हैं हमारे लक्ष्मी खान जी, ये जब इतना समझते हैं तो इतना समझने के बाद में पॉलिटिकल पार्टी पूरी तरीके से समझ रही है कि सब कार्य कैसे हो रहे हैं, कौन करवा रहा है, कैसे हो रहा है।
जी। जी।
आज से नहीं हो रहा है, सालों से हो रहा है। जब चाहते हैं तो पकड़, जब चाहते हैं तो पकड़ ले।
पर सर हम तो बोल रहे हैं ना कौन करवा रहा है, हम तो कह रहे हैं सरकार के लोग करवा रहे हैं, सरकार के मंत्री और सरकार के विधायकों की इच्छा के बिना ये सब हो सकता है क्या?
जब जब एक मिनट, एक मिनट, हाँ इसलिए बोलने दीजिए, एक मिनट, मैं बोल लूँ, मैं इसलिए पहले भी सरकार चाहती थी तब होता था और अब भी सरकार चाहती है तब हो रहा है।
सरकार में आप तो इतने वरिष्ठ पत्रकार हैं, आपको पता है कि सरकार के लोग अगर नहीं चाहेंगे तो ये हो जाएगा क्या? ये मैं नहीं जानता हूं, ये मैं नहीं जानता हूं, ये मैं नहीं जानता हूं, सरकार में बैठे हुए लोग भी जानते हैं,
ये बड़ा सवाल है।
इसलिए मैं कहता हूं कि राजनीतिक दल अगर चाहें तो समाज को सुधार सकते हैं।
ये सरकार में बैठे हुए लोग भी जानते हैं, ये सरकार में बैठे हुए लोग भी
उन पॉलिटिकल, उन कम्युनिटीज
लक्ष्मी जी मेरे को
जानते हैं।
को जो कल्प्रिट हो रही है, जो अपराधी हो रहे हैं, उनको रोका जा सकता है।
बोलने दो, इसका इलाज क्या हो सकता है मैं बताऊंगा आपको।
वो
इसका
एक मिनट सर आ रही हूँ, बात हो जाए।
अपने आप में खुल के अपराध कर रही हैं, उनको रोकने का कोई जरिया नहीं है, क्योंकि सियासत उन्हें
इस समस्या की मूल जड़ क्या है इसके बारे में मैं कहना चाहूंगा
ठीक है। नवल जी, नवल जी,
ऐसे थोड़ी है,
थोड़ा सा।
नवल जी, एक बहुत छोटा सा सवाल है मेरा आपसे।
अगर
सियासत को समझिए।
नवल जी बहुत छोटा सवाल है। ओम सैनी ने कहा, सवाल उनका भी गलत नहीं है, उन्होंने ये कहा कि अगर आप सरकार की मंशा पर सवाल खड़े करते हैं तो जाहिर है कि सरकारें तो बदलती बदलती रहती हैं, लेकिन रवैया नहीं बदलता है।
हाँ
तो क्या जो सरकारें रही पिछले दफा और उनमें भी ये काम होते रहे, तो क्या हम उनको भी यही कहें कि साहब आपकी मंशा थी? नवल जी।
लक्ष्मी जी, नवंबर 2017 से पहले राजस्थान में वैध माइनिंग चल रहा था और उस टाइम तक आप अगर उस टाइम के आंकड़े देखें तो न तो कोई अपराध थे न कोई माफिया था।
जी जी।
हम लोगों ने एलआई होल्डर्स ने 50 करोड़ की रिजर्व प्राइस के अगेंस्ट में 450 करोड़ में लीजें ली थी।
हम्म हम्म
उसकी एनवायरनमेंट क्लियरेंस का मैटर जहां तक पेंडिंग है वो केवल सरकारों की इच्छा शक्ति नहीं होने की वजह से वो पेंडिंग पड़ा रहा, उनके निस्वार्थ थे।
ठीक है।
जब 16 नवंबर 17 को माइनिंग बंद हुई, उसके बाद में अगर आज भी सरकार चाहे तो केवल इसको दो काम करने हैं।
हम्म हम्म
जैसे आबकारी अधिनियम में एक्ट है, प्रोविजन है कि जो गाड़ी पकड़ी जाएगी वो जब्त हो जाएगी और नीलाम किया जाएगा।
ठीक है, ठीक है।
वो प्रोविजन कर दे, एक या तो कैबिनेट में फैसला कर ले या अध्यादेश ले आए, अपने आप सारे बंद हो जाएंगे।
हम्म
दूसरे, जो एनवायरनमेंट क्लियरेंस जिसकी वजह से आज इलीगल माइनिंग चल रही है उसको केवल प्रोसेस करने की जरूरत है।
ठीक है। जी
सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया कि रिप्लेसमेंट स्टडी होनी चाहिए।
जी।
उसके बाद में इमीडिएट इन्होंने एक बार तो कार्रवाई की, फिर वो रूल 5(4) लाके और उसको उसके बेसिस पे उस टाइम में पिछली सरकार के क्या निहित स्वार्थ थे वो सब लोग जानते हैं, उसकी वजह से उन्होंने रिप्लेसमेंट स्टडी को प्रोसेस भी किया।
बदल दिया। ठीक है। लक्ष्मीकांत जी जल्दी से रिप्लाई, समय बहुत कम है मेरे पास, सवाल आप पर खड़े किए।
अब सुप्रीम कोर्ट ने उस 5(4) को भी हटा दिया है। हाई कोर्ट कह रहा है कि इनके प्रोसेस कराओ।
देखिए, एविडेंस
अगर
ठीक है सर, आती हूँ।
बोलते हैं, तथ्य
लक्ष्मीकांत जी,
लीगल माइनिंग चालू कराई जाए, लीगल माइनिंग अगर चालू कराई जाए,
बोलते हैं, तथ्य बोलते हैं। एक साल हमारी सरकार इस दौरान रही और उस एक साल में हमने 10,000 FIR करवाई, इनको उठा उठा कर बंद किया, 50 crore से ज्यादा इनके खिलाफ जुर्माना वसूल किया।
FIR कराना अलग चीज है। उस मतलब जब पिछली
नवल सिंह जी के व्यक्तिगत कारण हो सकते हैं जिनकी वजह से पिछली सरकार को दोष दे रहे हैं, आज की सरकार के खिलाफ बोलने की इनकी हिम्मत नहीं है, क्योंकि ये भी बिजली का व्यवसाय करते हैं, ये भी बजरी का व्यवसाय करते हैं, आप ही के लोग हैं।
माइन सेक्रेटरी एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट में जाके लिख के दे आई कि साहब इनको प्रोसेस मत करो कोई।
अगर आप ही बजरी खनन करने वाले लोग, आप में हिम्मत है तो बोलिए ना टीवी चैनल पे कौन कर रहा है अवैध खनन, कौन कर रहा है अवैध खनन, नाम बताइए, नाम बताइए, नाम बताइए टीवी चैनल पे कौन अवैध खनन कर रहा है।
अच्छा, और आप मैं बता रहा हूँ, जिस 16 हाँ नाम मैं पूरे बता दूंगा। 16 नवंबर को जिस दिन सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया, एक घंटे में हमने सारी
अगर आपके पास बताने के नाम है तो बताइए। आपके पास तो पता होगा कौन अवैध खनन कर रहा है,
नवल सिंह जी, नवल सिंह जी,
रवाना बुकें पूरे राजस्थान में जमा करा दी और हमारे किसी भी एलआई होल्डर द्वारा इलीगल माइनिंग किया जाता हुआ पकड़ा जाए
कौन अवैध खनन कर रहा है, नाम पता होंगे ना आपके पास, बताइए टीवी चैनल पे, टीवी चैनल पे बताइए ना कौन अवैध खनन
नवल सिंह जी,
तो आप बता दो।
कर रहा है, कौन अवैध खनन कर रहा है, नाम बताइए ना
लोग बाग माफिया, पहले
अरे सर सुनिए तो
सर,
हमारे को माफिया का नाम देते थे,
सही कम से कम,
नाम बताइए।
असली माफिया तो अब काम कर रहा है। वो आप बीजेपी के टाइम में भी कर रहा था और कांग्रेस के टाइम में भी कर रहा है।
एक सेकंड रुक जाइए। विजेंद्र जी मेरे साथ जुड़े हैं, आपके लड़ाई झगड़े में एक सवाल उनसे मैं ले लूं। एक सेकंड रुकिए जरा, एक सेकंड रुकिए जरा, लौटती हूं आपके पास। विजेंद्र जी, मेरा सवाल सर एक बहुत महत्वपूर्ण सवाल है और मैं चाहूंगी कि आप अपना इसमें जो अनुभव आपका रहा हो उसको भी साझा करते हुए इसका जवाब दें। क्या वाकई इस पूरे मामले में ऐसा है कि उच्च लेवल पर जेबें भर दी जाती हैं, नीचे लेवल पर अगर एक दो पुलिसकर्मी कोशिश करता भी है उसको रोकने की तो मुझे लगता है कि वो नाकाम कोशिश होती है, क्योंकि ऊपर लेवल पर इतना गढ़ दिया जाता है उनको कि शायद वो नीचे लेवल का व्यक्ति उसको रोकने की कोशिश कर ही नहीं सकता, और करेगा तो यही होगा जो आज हुआ, पुलिस पर लाठी डंडे चलाए गए, पिटकर पुलिस घर में आ जाती है। सर ये वो खाकी है जिसकी मौजूदगी में आम जनता खुद को सुरक्षित समझती है, इसको भगवान समझती है, सेवा सुरक्षा सहयोग का ये खाकी नारा देती है। लेकिन सर जब खुद के ही कपड़े फाड़कर आप घर में आ जाएं तो क्या आपकी वैल्यू रहेगी, क्या आपसे सहयोग की इच्छा रखेगी जनता?
देखिए, ये नवल जी ने जैसा बताया है, ये आबकारी एक्ट का मामला नहीं है।
जी।
आबकारी एक्ट और इसे बजरी माफिया में अलग बनता रहे। बजरी तो एक गरीब को भी आवश्यकता पड़ती है मकान बनाने के लिए, एक अमीर को भी आवश्यकता पड़ती है।
नहीं, सवाल तो इलीगल का है, इलीगल को रोकने के लिए वैसा प्रोविजन क्यों नहीं हो सकता इसमें?
अब इसमें ये होता है, इसमें ये होता है कि इसको इलीगल करने के लिए,
मैं कह रहा हूँ कि प्रोविजन है, मैं कह रहा हूँ कि आबकारी अधिनियम में जैसे प्रोविजन है इलीगल अवैध शराब को रोकने के लिए जिस तरह से प्रोविजन किया हुआ है, वैसे अवैध बजरी को रोकने के लिए प्रोविजन किया जा सकता है।
इसको वापस लीगल करने के लिए राज्य सरकार को आवश्यकता होनी चाहिए कि वो इसको प्रॉपर करे। अब अगर इसको प्रॉपर तरीके से वापस लीगल नहीं करेंगे तो ये एक्टिविटी चलती रहेंगी और यहाँ के जो
इस मतलब आप इस बात का विरोध क्यों कर रहे हो कि ऐसा प्रोविजन नहीं किया जा सकता?
नवल जी आप सरकार से मांग करिए ना।
बजरी माफिया है ये बिल्कुल करते रहेंगे और पुलिस के
एक सेकंड सर, नवल जी आप सरकार से मांग करिए ना। आप जैसे कह रहे हैं कि पिछली सरकार की मंशा
आप मांग कर रहे हैं ना,
हाँ।
सरकार के
आज
ठीक नहीं थी,
खिलाफ तो बोल ही नहीं रहे,
से पहले तो आपको किसी ने पूछा नहीं
आप इस सरकार से मांग करिए ना।
सरकार तो उनका व्यापार प्रभावित कर देगी, इसलिए पिछली सरकार पे बोल रहे हैं।
सर।
तो
नहीं, सरकार व्यापार प्रभावित करेगी या नहीं करेगी अलग इशू
एक सेकंड सर, जवाब ले लेती हूँ।
पिछली सरकार पे बोल रहे हैं तो केवल इस सरकार पे बोलने की तो हिम्मत ही नहीं है, इस सरकार पे बोलने की तो हिम्मत ही नहीं है इनकी।
है। नहीं, हम तो 1.5 साल से बैठे हैं। आज की तारीख में हमारे 180 करोड़ रुपए रिजर्व प्राइस उसमें प्रीमियम मद में पड़े हैं, 90 करोड़ हमारे दूसरी मद में पड़े, 270 करोड़ रुपए हमें दे दे और कल से ये अपने चचे जो करे।
सर 100 बात की एक बात यह है कि सॉल्यूशन क्या है, इन गुंडों का सॉल्यूशन क्या है, ये कहते हुए मुझे कोई गुरेज नहीं लगता, क्योंकि सरेआम हत्या कर देते हैं एक शख्स की, उसको एक्सीडेंट तब्दील करने में पुलिस लग जाती है।
सॉल्यूशन ही तो बताना चाह रहा हूं। सॉल्यूशन के लिए भी एक गलत रास्ते में जा रहे हैं। सरकार अब क्या कहती है कि एग्रीकल्चर लैंड में लीजे देंगे, जबकि सुप्रीम कोर्ट का क्लियर कट डायरेक्शन है कि रिवर बैंक के ऊपर माइनिंग होने से अब्दुल रहमान का फैसला है, आज रामगढ़ का फैसला है।
शर्म आनी चाहिए। ठीक है सर, समय बहुत कम है मेरे पास। मैं चाहूंगी कि सरकार को भी इस पूरे मामले का संज्ञान लेना चाहिए, कड़े से कड़े निर्देश देने चाहिए, जहां भी भ्रष्टाचार नजर आता है वहां कदम उठाने चाहिए।
तो अगर नदी के प्रभाव क्षेत्र को आप प्रभावित करोगे।
खनन माफियाओं के खौफ से क्या राजस्थान की खाकी डरती है? 84% लोग कह रहे हैं कि जो तस्वीरें सामने आ रही हैं वो यही बताती हैं कि अब खाकी का नहीं, खाकी में खौफ है साहब। 16% लोगों का मानना है कि ऐसा नहीं है, यानी ज्यादातर लोग ये मान रहे हैं कि राजस्थान की पुलिस खनन माफियाओं से डरी हुई है, खौफ में है और ये हालात बेहद ही चिंताजनक हैं। बहुत शुक्रिया आप सभी का मेरे साथ शामिल होने के लिए, अपना पक्ष रखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो सवाल यही है कि इन तस्वीरों पर ब्रेक कब लगेगा? नियम नहीं है इन तस्वीरों को रोकने के लिए, या फिर यहां नियत दिखाई नहीं देती। इसी के साथ फिलहाल इतना ही, नमस्कार।